खापरखेडा शेत्रित चिचोली कोलार घाट परिजदा में नाक पंचमी त्योहार बड़े उत्सा के साथ मनाया गया इस सुपलक्ष में भाविकों की मनुभावना के साथ भगवान शिव मंदिर में पूझा अर्चना के लिए भारी भी रूमडी भगवान शिव शंकर शिवलिंग नाक त्रिशुल की पूझा अर्चना की बताया ज़ारा है की कोला नदी तट इस्तित निसर की परियावरन में तब्बल 11 साल पुराना शिव मंदिर भसा है जिसे जैपूले समीती द्वारा मंदी लोग वरगनी द्वारा बनाया जिया हर साल की तरह नाक पंजमी को नाक त्वार भक्त कड़ाई का कारिकरम करते हैं इस मंदर की और से किसी भी लोग प्रतिनिदी, जन प्रतिनिदी और स्थानी प्रशासन का ध्यान नहीं होने से विकास थंडे बस्ते में पड़ा है कई सालों से मंदर विकास के लिए पार्ट पुरावा किये लेकिन मंदर का विकास नहीं हो पाया ऐसा भक्त जनों में बताया जा रहा है कुलान नदी में जब बाड आती तो आने जाने के लिए रास्ता बनाने की मांग ग्राम पंचाय प्रशासंगों की लेकिन कोई भी इस और ध्यान नहीं दे रहे आज युवा मैतरी ग्रोप शिव मंदिर में पूजा अर्चना के लिए भेट दी तो बताया गया कि सभी लोगों ने और भी विकास काम लोग वरगणी द्वारा किया जाए ऐसा पंच कमेटी को आश्वस्त कर दिया आज के इस कारिक्रम को सफलतारत जै भोले जनसेवा समीती के जीवन उई के हिमराज लोहारे अश्विन मरकवार प्रशान नागदवने आदी ने सफल बनाया उनने भी कुछ अभी तक किया नहीं है हर साल अपने को कच्छा बान बना देते है शिवरात्री में कार्यकरम होता नौरात्र कारव दिया जाता है तब यहां पर बाई लोग आती है भीड़ जमती है अपना दरसरे के दिन आपन रावन भी जला लेते एक बच्ची की खुश इन नदी के किनारे में हम चाहते हैं कि यहां पर सुनगरता मतलब हो गाउवाश्रियों के लिए और अच्छा कारीकरम होते हैं तीन बार नौरात्र में और नाक पंच्छी में और सिवरात्री में तीन कारीकरम हमारे साल में होते है इन बीजियन न्यूस के लिए खापर खे झाल झाल